नमस्कार, आप देख रहे हैं RJ news, मैं हनी यादव। तो आइए चलते हैं खबरों की ओर। उप मुख्यमंत्री साव ने नई दिल्ली जा रही स्वच्छता दीदियों और उनके परिजन से विमानतल मुलाकात कर शुभकामनाएं दी। स्वच्छता दीदियों को झंडी दिखाकर रवाना किया। उन्होंने यात्रा के लिए स्वच्छता दीदियों और उनके परिजन को अपनी शुभकामनाएं दी। उप मुख्यमंत्री साव ने नई दिल्ली जा रही स्वच्छता दीदियों और उनके परिजन से विमानतल मुलाकात कर शुभकामनाएं दी और कहा कि केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने chhattisgarh की 16 स्वच्छता दीदियों और उनके परिजन को नई दिल्ली में गणतंत्र दिवस समारोह देखने विशेष अतिथि के रूप में आमंत्रित किया है। ये स्वच्छता दीदियां 25 जनवरी को केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी से मुलाकात भी करेंगी। उन्होंने कहा कि यह आमंत्रण प्रदेश के शहरों को स्वच्छ बनाने में जुटी महिला शक्ति के काम का सम्मान है। भारत सरकार के इस विशेष आमंत्रण से हमारी स्वच्छता दीदियों के साथ ही पूरा chhattisgarh गौरवान्वित हुआ है। केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य मंत्रालय ने गणतंत्र दिवस परेड में विशेष अतिथि के रूप में गंडई नगर पंचायत की 2, कुम्हारी नगर पालिका की 2, खैरागढ़ नगर पालिका की 1, बिलासपुर नगर पालिका की 3 तथा राजनांदगांव, दुर्ग, अंबिकापुर और कोरबा नगर निगम की 2-2 स्वच्छता दीदियों को आमंत्रित किया है। इन महिलाओं के साथ इनके एक एक परिजन को भी आमंत्रित किया गया है।
पूरे देश में स्वच्छता ने एक जन आंदोलन का स्वरूप लिया। आज स्वच्छता को लेकर पूरे देश में जागरूकता आई है और कैसे हर एक व्यक्ति अपने अपने तरह से इस अभियान में सहभागी बना है और हमारा देश, हमारा प्रदेश, हमारा शहर, हमारा गांव किस प्रकार से स्वच्छता के लिए एकजुट होकर काम कर रहा है। कभी किसी ने इस बात की कल्पना नहीं की थी कि महात्मा गांधी जी का जो सपना था वो अब साकार हो रहा है प्रधानमंत्री माननीय नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में। हमारे प्रदेश से 16 स्वच्छता दीदी गणतंत्र दिवस के पावन अवसर पर शामिल होने के लिए जा रही हैं।